हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे मिशन शक्ति के तहत दी गई कार्य योजना के विषय में। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि हर बार हमें उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा मिशन शक्ति के तहत कुछ कार्य योजना दी जाती है, जिसे हमें हर महीने करनी होती है। तो इस बार भी हमें मिशन शक्ति के तहत सौ दिवसीय कार्य योजना मिली है, जिसे हमें 16 अप्रैल से 31 जुलाई तक करना है। तो हमें किस महीने क्या कार्य करना है, वो आज हम जानेंगे इस वीडियो में। एक चीज यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये जो कार्य योजना दी गई है, इसको आप अपनी मीना पंजिका में जरूर नोट करिएगा, क्योंकि इसी के अनुसार आपको कार्य करना है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि ये सत्र प्रारंभ हो चुका है अप्रैल से, तो इस अप्रैल माह में हमें क्या करना है, इसके पहले मैं एक वीडियो अपना अपलोड कर चुकी हूँ, जो कि अप्रैल माह के पहले और दूसरे शनिवार को हमें हमने संचारी रोग पर कार्य किया था, क्योंकि हमें 2 अप्रैल से 30 अप्रैल तक संचारी रोग पर भी कार्य करना था। और अब इसके बाद अब हमें मिशन शक्ति कार्य योजना पर कार्य करना है। तो क्या हमें कार्य योजना मिली है वो हम जानेंगे। तो ये आप देख लीजिए, आप इस तरह से लिख लीजिएगा जैसा आपको इजी लगे। तो ये कार्य योजना जो है हमें सौ दिवसीय कार्य योजना जो है 16 अप्रैल से 31 जुलाई तक की मिली है, तो वो मैं पढ़ दे रही हूँ। मिशन शक्ति फेज फोर, ये चीज बहुत से लोगों को कंफ्यूजन रहता है कि मिशन शक्ति फेज थ्री चल रहा है, फोर चल रहा है, फाइव, तो इस बार मिशन शक्ति फेज फोर चल रहा है। मिशन शक्ति कार्यक्रम अप्रैल 2022 द्वितीय सप्ताह से जुलाई 2022 तक सौ दिवसीय कार्य योजना, यहाँ पे मैंने उसको थोड़ा सा शॉर्ट फॉर्म में लिखा हुआ है। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा मिशन शक्ति के अंतर्गत महिलाओं की सुरक्षा, सम्मान एवं स्वावलंबन के लिए सौ दिवसीय विशेष अभियान अप्रैल के द्वितीय सप्ताह से प्रारंभ किया जाना है। इसी कड़ी में माह अप्रैल 2022 से जुलाई 2022 तक सौ दिवसीय कार्य योजना कार्यवाही हेतु निम्नवत है। आप स्क्रीन पर ये सरकार द्वारा जो हमें आदेश प्राप्त हुआ है इसकी आप फोटो देख सकते हैं, क्योंकि इसमें आपको क्लियर समझ में नहीं आएगा, इसलिए मैं रजिस्टर में आपको हर महीने की कार्रवाई पढ़कर सुना दे रही हूँ, क्योंकि इस ऑफिशियल ये जो हमें मिली है आदेश, इसमें क्लियर हो सकता है आपको वीडियो में समझ में ना आए, लेकिन आप ये देख सकते हैं। तो हमें जो पहला महीना मिला है अप्रैल माह का, इसमें हमें 15 अप्रैल से 30 अप्रैल तक क्या कार्य करना है उसके विषय में है। स्कूल चलो अभियान के अंतर्गत बालिकाओं का शत प्रतिशत नामांकन कराना, क्योंकि ये मीना मंच का जो कार्यक्रम है, खास तौर पर मिशन शक्ति का जो कार्यक्रम है बालिकाओं के लिए रहता है, लेकिन ये नहीं कि हमें सिर्फ बालिकाओं का ही नामांकन, बालकों के लिए भी हम कर सकते हैं, लेकिन यह है कि ये बालिकाओं के लिए विशेष पहल करता है। तो इसमें हमें क्या करना है, स्कूल चलो अभियान के अंतर्गत विद्यालय न जाने वाली बालिकाओं, विशेषकर घुमंतु परिवार की बालिकाएं, ईंट भट्टों पर कार्य करने वाली, भीख मांगने वाले, मजदूरी करने वाले, घरों में काम करने वाले, कुटीर उद्योगों से जुड़े परिवारों की बालिकाएं को चिन्हित करते हुए उनका विद्यालय में नामांकन कराना है। आपको हाउस होल्ड सर्वे का कार्य कर ही रहे हैं, उसमें आपको पता चल जाएगा कौन से बच्चे स्कूल जाते हैं, कौन से नहीं जाते हैं। तो उनको आप चिन्हित कर लीजिए, फिर उनके अभिभावकों से संपर्क करिए। और आपको क्या करना है, जन समुदाय को जागरूक करने हेतु घर घर संपर्क, मोहल्ला बैठक, रैली, नुक्कड़ नाटक तथा पपेट शो आदि के माध्यम से जन जागरूकता कार्यक्रम का आयोजन करने हेतु पंचायत से एवं विद्यालय प्रबंध समितियों से विशेष सहयोग लें। तो ये कार्य आपको करना है। इसमें आपको स्कूल चलो अभियान के अंतर्गत शत प्रतिशत नामांकन कराने हेतु ये सारे कार्य करना है। आप रैली निकाल सकती हैं या मोहल्ला बैठक करके, जैसे भी करके वो आपको करना है। उसके बाद हमें एक मई से 19 मई तक की कार्य योजना दी गई है। इसमें हमें क्या करना है वो हम जानते हैं। उपस्थिति अभियान। बालिकाओं की विद्यालय में नियमित उपस्थिति के लिए प्रत्येक शनिवार उपस्थिति अभियान चलाया जाए। उपस्थिति अभियान के तहत ऐसी बालिकाओं को चिन्हित किया जाए जो विद्यालय में प्रायः अनुपस्थित रहती हैं। उनके अभिभावकों की सूची तैयार कर उनके घरों में संपर्क किया जाए तथा अभिभावकों को जागरूक किया जाए। बाल अधिकारों, सुरक्षा एवं संरक्षा पर चर्चा। और हमें क्या करना है, मई माह में समस्त प्रधानाध्यापकों एवं शिक्षकों के माध्यम से छात्र छात्राओं को घरेलू हिंसा, बच्चों के साथ होने वाली हिंसा, यौनिक हिंसा, छेड़छाड़, safe unsafe touch, helpline number की जानकारी हेतु रोचक गतिविधियों के माध्यम से जागरूक किया जाए। ये हमारी मई माह की कार्य योजना है एक से 19 मई तक। उसके बाद हमें 20 मई से 15 जून तक क्या कार्य करना है, बालिकाओं द्वारा यूट्यूब के माध्यम से सेल्फ डिफेंस प्रशिक्षण का ऑनलाइन सत्र आयोजित किया जाएगा। 5 जून पर्यावरण दिवस पर बच्चों द्वारा गांव में वृक्षारोपण कर फोटो व्हाट्सएप किया जाएगा। तो ये हमारी पूरे मई से 15 जून तक की कार्य योजना है, क्योंकि जून में स्कूल बंद रहेंगे इसलिए यूट्यूब के द्वारा किया जाएगा। उसके बाद हमें 16 जून से, क्योंकि यहाँ 20 मई से 15 जून तक था, तो हमें 16 जून से 30 जून तक क्या कार्य करना है उसकी कार्य योजना है। विद्यालय की एक दीवार को ख्याति प्राप्त महिलाओं को सब समर्पित करते हुए महिलाओं के संघर्ष की कहानियां, चित्र आदि प्रदर्शित किए जाएंगे तथा बच्चों से चित्रकला, वाद विवाद, चर्चा, परिचर्चा, बाल अखबार आदि का निर्माण कराते हुए प्रदर्शनी लगाई जाए, जिसमें अभिभावकों को बुलाकर प्रतिभाग कराया जाए। बालिका शिक्षा के महत्व पर स्लोगन तथा नारे आदि तख्तियों पर लिखवाकर रैली के माध्यम से समुदाय को जागरूक बनाया जाए। अभिभावकों की बैठक में खिलौना फिल्म यूट्यूब के माध्यम से प्रदर्शन कर लिंग भेद के मुद्दों पर चर्चा की जाएगी। और 21 जून अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर विद्यालय में अभिभावकों को आमंत्रित कर योग के सत्र संचालित करते हुए योग के महत्व पर चर्चा की जाएगी। ये हमारी 16 जून से 30 जून तक की कार्य योजना है। इसके बाद हमें 1 जुलाई से 31 जुलाई तक क्या कार्य करना है उसकी कार्य योजना।
प्रत्येक विद्यालय में बाल संसद का गठन कर सप्ताह के अंतिम दिन बाल सभा आयोजन कराया जाए। बाल संसद पर निर्मित फ़िल्म दिखाकर बच्चों के साथ चर्चा की जाएगी तथा बाल संसद एवं बाल सभा में बालक बालिकाओं को समान रूप से ज़िम्मेदारी दी जाएगी। फिर यहाँ एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये अपर स्कूल के लिए है, स्वच्छता, माहवारी प्रबंधन एवं कानूनी अधिकार। उच्च प्राथमिक विद्यालयों में नव प्रवेशित बालिकाओं को पहेली की सहेली फ़िल्म दिखाकर माहवारी स्वच्छता प्रबंधन की जानकारी देना। ये फ़िल्म आप भी देखिएगा, इसमें बहुत अच्छे तरीके से समझाया गया है यूट्यूब पे। आप पहेली की सहेली फ़िल्म डालिएगा, वो आ जाएगी। उसके बाद बच्चों को हमारे कानूनी प्राविधानों यथा शिक्षा का अधिकार, पॉक्सो एक्ट, बाल विवाह, दहेज प्रथा, घरेलू हिंसा आदि के बारे में चर्चा करें। समस्त सभाओं एवं बैठकों में चाइल्ड हेल्पलाइन नंबर, महिला हेल्पलाइन नंबर, किसी भी प्रकार का उत्पीड़न होने की दशा में पुलिस से संपर्क करने हेतु हेल्पलाइन नंबर तथा घर घर पर किसी भी प्रकार की पुलिस सहायता के लिए हेल्पलाइन नंबर आदि की जानकारी प्रदान की जाएगी। बच्चों द्वारा बाल अखबार तैयार करवाया जाएगा। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हर बार हमें इन्हीं टॉपिक्स पे काम करना होता है और सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है सेफ़ अनसेफ टच, हेल्पलाइन नंबरों की जानकारी देना और एक ये पॉक्सो एक्ट के बारे में बच्चों को बताना। तो ये सारी जानकारियाँ बच्चों को देनी है और बच्चों द्वारा बाल अखबार तैयार कराया जाए। इसमें आप टॉपिक वाइज भी तैयार करवा सकते हैं। तो इस तरह से आप इस कार्य योजना को अपनी मीना पंजिका में ज़रूर नोट करिएगा, क्योंकि इसी के अनुसार आपको कार्य करना है। क्योंकि ये वीडियो मैं थोड़ा सा लेट अपलोड कर रही हूँ, इसके बाद मैंने 16 तारीख यानी कि अप्रैल माह के तीसरे शनिवार को क्या कार्य किया था, मैंने प्रवेश उत्सव रैली निकाली थी स्कूल चलो अभियान के तहत और उसके बाद तेईस तारीख को मैंने क्या कार्य किया और अप्रैल माह का जो पांचवा, चूँकि इस बार अप्रैल माह में पाँच शनिवार हुए थे, इक्कीस तारीख को था, उसमें भी मैंने कार्य किया था। तो इसका डेट वाइज मैं एक एक वीडियो अलग अलग अपलोड कर दूँगी। तो फ्रेंड्स, आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा मुझे ज़रूर बताएँ और अगर फिर भी आपके मन में कोई और सवाल हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you.